तो वाइड येरफोन का जो ट्रेंड है वो मुझे अब चेंज होते हुए दिख रहा है क्योंकि आपको एक से बढ़कर एक वाइलेस येरफोन जो है बजट में देखने को मिल जाएंगे पिछले महीने मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था आपको टॉप 5 वाइलेस येरफोन के बारे में जिसको आप 1500 रुपे के अंदर खरी सकते हैं तो अगर आपने वो वीडियो भी तक नहीं देखिए तो उसके लिंक में डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में दे दूँगा जो है खरी सकें तो इस वीडियो को आप पूरा देखते रही है और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाई सब्सक्राइब कर लिजे ताकि ऐसी वीडियो जो है वो मैं आप तक लेकर आता रहूं तो मेरा नाम है नमन आप देख रहे है TechPlusGadgets.com, let's get started तो बात कर लेते हैं 5th नमर के wireless earphone के बारे में तो उसका नाम है Miwi Thunder Beat इसका जो प्राइज है वो 1899 रूपीज आपको देखने को मिलेगा लेकिन सेल के अंदर इसका प्राइज और भी कम हो जाता है around 1500-1600 आपको इसका प्राइज मिल जाएगा Miwi जो है बहुत अच्छी ब्राइंड है इंडिया में बहुत बड़िया बड़िया प्रोड़क्ट रिलीस करता जा रहा है उसी में एक ये प्रोड़क्ट है ऐसे लोग जिनको हैं तो लाउडनेस बगयरा जहें बहुत जाता पसँद ए बेस और लाउडनेस काफी जाता पसंद ए वो लोग इस एय關係 सकते हैं लेकिन इसका जो वोल कह वोकल हो उस लेवल का रहा है लेकिन ऑसा लेवल पार के अच्छा नहीका आए Turks हो संज नहीन है उसमें आपको CSR8645 का support मिलेगा इसकी जो Bluetooth range वो आपको 30 feet तक मिल जाएगी इसका जो battery backup है वो 7 hours का आपको मिलेगा around 70% अगर आप volume में सुनते है तो आपको 7 hour का जो है battery backup देखने को मिल जाएगा अगर मैं इसके battery की बात परूँ तो इसके जो battery है वो 100 mh के आपको सारी specification काफी अच्छी specification है अगर आप loudness पसंद करते तो इस earphone को खरी सकते है और इसकी जो buying link है वो मैंने description के अंदर दे के रखिए जितने भी earphones बताऊंगा और सबकी buying link मैंने description के अंदर दे के रखिए तो आप वहां से जाके इन earphones को जो है खरी सकते हैं अब बात करेते हैं fourth number के wireless earphone के बारे में तो उसका नाम है Bolt Audio Pro Base ये earphones काफी अच्छे कि इसका जो price है वो 3099 रूपीज आपको देखने को मिलेगा इसकी अगर मैं directly specification की बात कर लो तो इसमें आपको Bluetooth 4.1 की technology मिलेगी उसके साथ साथ इसका जो रेंज है Bluetooth रेंज वो आपको 30 feet तक मिलेगा इसमें जो चिप लगी है वो चिप है CSR8635 काफी अच्छी chipset है और अगर मैं इसकी battery backup की बात करूँ तो आपको 10 घंटे तक का यह बैटरी backup आपको आराम से दे देगा इसमें जो बैटरी है वो 128 mh के मिलेगी IPX5 को सपोर्ट करता है और काफी अच्छी बात है कि भाई इसमें आपको जो sweat resistance वाली चीज़ है वो काफी अच्छी मिलेगी as compared to MiV की कि जो MiV है वो IPX4 को सपोर्ट करता है और यह IPX5 को सपोर्ट करता है इसमें आपको passive noise cancellation भी मिल जाएगा जो खाफी अच्छी बात है इतने price range में यह सब चीज़ आपको मिल रहे है तो वो मुझे बहुत बढ़िया लगी इसलिए मैंने इसको fourth नमर पर रखा है लेकिन इसमें जो है इसमें बोट रॉक्स 255 तो जो यह earphone से वो काफी अच्छा है इस earphone की उपर मैंने dedicated video बनाई है इसका review video बनाया है तो मैं उसके link description में और i button में दे दूँगा तो आप वहाँ जाके इसका बिल्कुल अच्छे से review देख सकते हैं और यह जो earphone से काफी पसंद है मुझे क्योंकि इस ear रुपीज के अंदर जो वीडियो बनाई थी तो इसकी अगर dedicated review वीडियो आप देखना चाते हैं तो इसके link में i button में और description में देख के रखूंगा तो आप वहाँ जाके उसकी वीडियो देख सकते हैं तो आप बात कर लेते हैं second number के wireless earphone के बारे में तो उसका नाम है MI sports wireless earphone यह earphone काफी अच्छा है कुछ महीने पहले ही Xiaomi ने release किया है Xiaomi variety के product release करता है इंडिया के अंदर लेकिन यह उनका पहला wireless earphone है अगर मैं इसकी specification की बात करो तो इसमें आपको Bluetooth 4.1 मिल जाएगा उसके साथ साथ इसकी जो range है वो around 10 meter तक आपको मिल जाएगी उसके साथ इसकी जो battery है इसका आपको 10R का जो है battery backup मिल जाएगा तो काफी अच्छी है और इसमें जो है IPX5 का support मिलेगा तो overall अगर मैं बात करो तो इसका जो real competitor था वो था बोर्ट रोकोस 255 जिसको मैंने third number पे रखा है क्योंकि मुझे बहुत सारे comment आयते जिसमें उन्होंने लोगोंने पूछा था कि भाई बोर्ट रोकोस 255 और MI मैंसे कौन सा Bluetooth earphone लेना चाहिए तो मैंने भाई suggestion आप लोगों को बता दिया है कि भाई third number पे कौन सा second number पे कौन सा है लेकिन इसका जो एक मुझे कमी लगी है वो लगी है इसकी design आपको जो band type को कुछ नहीं मिलेगा सिर्फ एक wire मिलेगा तो इसका जो build quality है वो अच्छी नहीं है as compared to boat rockers 255 लेकिन other specification इसकी काफी अच्छी इसके में जो sound वगरे है vocals वगरे है वो अच्छे मिल जाएंगे आपको clear मिलेंगे लेकिन boat में जो है bass आपको जादा मिलेगा तो यह जो चीजे थी इसको मैंने consider करते हुए इसको second number पे रख controller है इसकी जो price range है वो 2000 रुपे तक है लेकिन अभी थोड़ी high चल रही है लेकिन इसको अगर आप अपने card में add करके रखोगे तो इसकी जो price है वो 2000 रुपे आराम से चली जाती है लेकिन इसके sound quality है बहुत जादा जबरदस्त है आपको control music मिलेगा like आपको बिल्कुल heavy bass नह इसको खरीदा है और इसकी जो reviews है मैंने जितने भी reviews पढ़े है Amazon के अंदर बहुत जादा positive पढ़े है तो इस earphones की quality है चाहे वो build quality हो या फिर इसकी look and wise हो काफी अच्छा है इसकी अगर मैं specification की बात करूं तो इसमें आपको Bluetooth 4.1 technology मिलेगी इसकी Bluetooth range है वो आपको 30 feet तक की मिल जाएगी और इसका जो battery backup है वो आपको 7 घंटे तक का मिल जाएगा इसमें एक नए technology use होई है वो है CVC digital noise cancellation जिसके कारण music की जो quality है वो काफी अच्छी मिल जाएगी तो भाई ये overall जो चीज़े थी उन सबको consider करते हुए plus Amazon के जितने भी reviews थे वो सारे के सारे reviews positive थे इस earphone को ल मिल जाएगा तो भाई ये थे मेरी तरफ से 5 ऐसे earphone जिनको आप खरीच सकते हो wireless earphones और काफी अच्छे और काफी popular earphones ये सब रहे हैं तो इन earphones की जो buying link के best buying link मेंने description के अंदर देखे रखिए अगर आप उस link से इस earphone को खरीच से हो तो हमारे channel को बहुत बड़ा support आपकी तर कि मैं ऐसी वीडियो आप लोगों के लिए बनाता हूँ thank you so much guys for watching this video मिलते हैं next video में ततक के लिए bye bye take care and peace